Welcome back friends, Current Affairs Funda में आपका स्वागत है दोस्तों। This is free education revolution, kindly subscribe this channel, इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक सारे अपडेट रेगुलर आते रहें। आज दोस्तों हम बात करेंगे Current Affairs की और इसमें हम वीक फोर का पार्ट वन डिस्कस करेंगे। हमारा ये लास्ट वीक है अगस्त मंथ का। इससे पहले अभी तक हमने वीक वन, वीक टू और वीक थ्री इसकी टोटल हमने छः वीडियो डाली हैं, जिसमें हमने लगभग 150 से ज़्यादा एमसीक्यू कवर किए हैं। और आप अगर ये वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारी प्लेलिस्ट में जाएं और ये वीडियोस जरूर देखें। और साथ में ही दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें ताकि जो लोग कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते उन तक भी ये वीडियोस हमारी पहुंचें। और आज हम बात करेंगे पार्ट वन वीक फोर का। इसके पार्ट तीन पार्ट टोटल बनेंगे क्योंकि ये पार्ट काफ़ी लंबे रहेंगे और टोटल हम इसमें लगभग 80 से 90 क्वेश्चंस यहाँ पर कवर करने वाले हैं। ओके, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं पार्ट वन की ओर। पहला क्वेश्चन है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन आईएओ, इसके जो प्रेसिडेंट है was awarded the Olympic order for the outstanding services to the Olympic movement, his name is. देखिए उनका आपको नाम बताना। आईओए के प्रेसिडेंट हैं, उनको ओलंपिक के दौरान अभी एक अवार्ड से नवाजा गया, ठीक है, ओलंपिक ऑर्डर उनको दिया गया है उनकी आउटस्टैंडिंग सर्विसेज के लिए, तो उनका नाम लिखना है। जैसा मैंने आपको ओलंपिक की पहली वीडियो में बताया था कि आईओए के प्रेसिडेंट कौन है, एन रामचंद्रन, ठीक है, एन रामचंद्रन, इनको इनकी आउटस्टैंडिंग सर्विसेज के लिए ये दिया गया है। ओके, और बेसिकली फ्रेंड्स जो आईओए है ये भारत में जो भी ओलंपिक गतिविधियां होती हैं इनको मॉनिटर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, इसमें कहा गया है which Indian actor will awarded the Chevalier de l'Ordre, ये सारा का सारा पोर्टुगीज में है। और arts of the letters, the knight of the order of arts and letters, ठीक है, ये अवार्ड दिया गया है फ्रेंच गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि अवार्ड किसको दिया गया है, किस भारतीय एक्टर को ये अवार्ड दिया गया। तो ये अवार्ड दिया गया है दोस्तों कमल हसन को। ओके, कमल हसन को ये फ्रेंच जो फ्रांस का सबसे हाईएस्ट ऑनर होता है, और जिन लोगों ने जैसे जो एमिनेंट आर्टिस्ट हैं, राइटर्स हैं, तो उन लोगों ने अपना सिग्निफिकेंट वर्क किया है फ्रांस के लिए या थ्रू आउट द वर्ल्ड, उनके लिए ये अवार्ड बेसिकली दिया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। थर्ड क्वेश्चन हमारा कहता है Bharat Sanchar Nigam limited BSNL inked pact with which company to offer the telecom and IT solutions for big business promoting the demand for IT and cloud services। अभी BSNL ने कौन सी कंपनी के साथ में एक MOU साइन किया है? ओके, तो आपको ये बताना है। तो बेसिकली ये जो MOU साइन हुआ है ये किसके साथ में हुआ है, माइक्रोसॉफ्ट के साथ में हुआ है साइन, ठीक है, जो बेसिकली BSNL के चेयरमैन है। यहाँ पर आपको मैं ये भी बताना चाहूंगा BSNL के चेयरमैन कौन है। BSNL के चेयरमैन है अनुपम श्रीवास्तव, ठीक है, अनुपम श्रीवास्तव। और जो माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के हेड है उनके बीच में एक एमओयू साइंड हुआ है। माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के हेड कौन है, इनका नाम है भास्कर प्रमाणिक।
ये इंपॉर्टेंट नाम है, ये पूछे जा सकते हैं, भास्कर प्रमाणिक। ओके, तो इनके बीच में एक एमओयू साइन हुआ है और इसमें क्या कहा गया है, to offer the telecom and IT solutions for big business promoting the demand for IT and cloud services. Cloud services का मतलब क्या होता है? देखिए क्लाउड सर्विसेज का मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, जो डेटा होता है ना वो एक थर्ड पार्टी सर्वर पर इंस्टॉल होता है, ठीक है। सारा का सारा डेटा कहाँ पर होता है? क्लाउड पे स्टोर होता है, वो आपके लिए शेयर कर दिया जाता है आपके लोकल सिस्टम के साथ में। ओके, तो इस तरीके की सर्विसेज के लिए माइक्रोसॉफ्ट ने अपना योगदान दिया है बीएसएनएल के लिए। नेक्स्ट दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है which company has agreed to partner with railways to digitize. Digitize का मतलब है उसको कंप्यूटराइज करना, its heritage assets and help create a digital repository for universal online access free of cost. ये किसके द्वारा किया जा रहा है? देखिए अभी रेलवे के साथ में एक मिनिस्ट्री, रेलवे मिनिस्ट्री के साथ में एक कोई प्रोडक्ट ऐड हुआ है, और जैसे गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, याहू, फेसबुक है, तो इन्हीं में से कोई एक कंपनी है जो जिसका टाई अप हुआ है, और ये क्या करेगा, जो भी हमारे हेरिटेज है उनको क्या करेगा, डिजिटलाइज कर देगा, ठीक है। और हेरिटेज जैसे कि बहुत सारे ऐसे हेरिटेज हैं, रेलवे के स्टीम लोको हैं, ब्रिजेज हैं, बिल्डिंग्स हैं, म्यूजियम्स हैं, तो रेलवे के उस किसके साथ में करार हुआ है? ये करार बेसिकली हुआ है गूगल के साथ में। ओके, तो गूगल इनको डिजिटाइज करने वाला है जो भी रेलवे के हेरिटेज हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात दोस्तों अगर की जाए तो इसमें कहा गया है Vistara appoints which Indian actress as a brand ambassador. बहुत ज्यादा वायरल एड हो रहा है और ये इंपॉर्टेंट न्यूज भी है। देखिए विस्तारा क्या है, ये एक एयरलाइंस है और ये इसके किसकी एयरलाइन है, ये है बेसिकली टाटा का प्रोडक्ट। विस्तारा किसका प्रोडक्ट है? टाटा का प्रोडक्ट है ये। और इसने अभी ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है किसको, दीपिका पादुकोण को, ठीक है, दीपिका पादुकोण को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ओके, ब्रांड एम्बेसडर का बेसिक यही वर्क होता है कि प्रोडक्ट को प्रमोट करना, लोगों तक पहुंचाना, क्योंकि ये सेलिब्रिटीज होते हैं, इनको सारे लोग जानते हैं, तो जो ये वे बताते हैं उसको फॉलो करने के लिए ही इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया former union minister was sworn in as the governor of Manipur. अभी मणिपुर के नए गवर्नर बनाए गए हैं, लेकिन वो फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर भी हैं, तो आपको बताना है ये कौन बनाए गए हैं। तो ये दोस्तों 18 नंबर पे एटीन्थ गवर्नर है मणिपुर के, जिनका नाम है नजमा हेपतुल्ला, इनको बनाया गया है। ओके, अभी इन्होंने रिजाइन दिया था रिसेंटली फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर से। और साथ में ही दोस्तों मणिपुर और मेघालय का चार्ज जो एक पर्सन है जिनका मैं यहाँ पर नाम लिखना चाहूंगा, जिनको इन्होंने रिप्लेस किया है, सानमू गंतम, ठीक है, इनको रिप्लेस किया है। और इनके पास में दो जगह का चार्ज था, कहाँ कहाँ का, मणिपुर का और मेघालय का, ठीक है। तो इनको रिप्लेस कर दिया गया है और अब नए मिनिस्ट्री जो यूनियन मिनिस्टर थे उनको अपॉइंट किया गया, उनका नाम है नजमा हेपतुल्ला। अब वो मणिपुर की गवर्नर होंगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें कहा गया है which famous temple has been included in the union tourism ministry's pilgrimage rejuvenation and spirituality augmentation drive. PRASAD एक गवर्नमेंट की स्कीम है जिसका नाम क्या है? प्रसाद। सबसे पहला क्वेश्चन यहां से बनता है what is the abbreviation of PRASAD. PRASAD की पूरी फुल फॉर्म क्या है? तो आप यहां से कॉपी कर लीजिएगा, पिलग्रिमेज रिजुविनेशन एंड यहां से लेकर ड्राइव तक। पहले तो इसकी फुल फॉर्म हो गई। तो अभी किस मंदिर को ऐड किया गया है? ये बेसिकली यूनियन टूरिज्म मिनिस्ट्री का ही एक स्कीम है, उसके अंतर्गत एक फेमस मंदिर को ऐड किया गया है। तो आपके ऑप्शन है Akshardham in Gujarat, Tirupati Balaji in Andhra, Shri Krishna temple in Guruvayur and Kashi Vishwanath मंदिर। तो देखिए ये किया गया है श्री कृष्ण टेम्पल जो गुरुवायूर में है, इसको ऐड किया गया है प्रसाद स्कीम के अंतर्गत। तो सबसे पहला आपसे क्वेश्चन ये बन सकता है कि बेसिकली प्रसाद स्कीम है क्या। तो फ्रेंड्स प्रसाद स्कीम का बेसिक काम क्या है? जो development of roads, new street lights, improvement of drinking water facility, ये सारी चीज़ों को भी अवेलेबल कराता है किसी भी एक स्टेट के अंदर, ठीक है। ये इसका बेसिकली एक काम है। तो इसने क्या किया है, जो हमारी यूनियन टूरिज्म मिनिस्ट्री है, इसने विच फेमस टेम्पल, एक बहुत फेमस टेम्पल है जिसका नाम है श्री कृष्ण टेम्पल इन गुरुवायूर, इसको ऐड किया है इसके अंतर्गत, ठीक है। और बेसिकली और भी काम है प्रसाद स्कीम के, जैसे कि production of the monuments, toilet facilities etcetera, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों बात की जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया director Gautam Ghosh national award winning film has been selected for the coveted 14th Montreal World Film Festival. What was the name? आपको नेम बताना है कौन सी पिक्चर गौतम घोष डायरेक्टर जो है ये नेशनल अवार्ड विनिंग फिल्म है इनकी, और इसको 14th Montreal World Film Festival में ऐड किया गया है। तो आपको ये बताना है कि इनका मूवी का बेसिकली क्या नाम है। कामोद सांगचिल बर्चस प्रतीक, तो ये पिक्चर का नाम है सांगचिल, ओके। और ये basically Indo Bangla joint production है, ठीक है, इंडियन बांग्ला ज्वाइंट प्रोडक्शन है ये मूवी, ओके। और ये मूवी उन सभी लोगों के दर्द को बयां करती है जो बॉर्डर के इस पार रहते हैं, ठीक है। ये बीच में बॉर्डर है, तो जो बॉर्डर पे रहते हैं बंगला बांग्लादेश के लोग और भारत के लोग भी, ये उनके दर्द को बयां करती है, किस तरीके के सफर वो लोग करते हैं, ओके। और इस मूवी का नाम है सांगची चिल, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें कहा गया है India Indo Canadian. Indo Canadian का मतलब है भारत और कनाडा दोनों की बात यहां पर हो रही है, ठीक है। Indo Canadian has been named as the new leader of the government in Canada's House of the Commons, becoming the first woman to hold the post in the country's history. वहां की हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम एक वुमेन की पोस्ट जो है वो हुई है और ये इंडो कैनेडियन है। तो इनका नाम आपको बताना है, ये नाम है बार्दिश छग्गर, ठीक है, यही आपसे पूछा जाएगा। और ये बेसिकली एक वहां का मंत्रालय है, उसको कनाडा के मंत्रालय को हैंडल करती है। उस मंत्रालय का नाम है minister of ministry of the small business and tourism, ठीक है, ministry of small business and tourism को हैंडल कर रही थी अभी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, देखिए मैंने जो आपके लिए क्वेश्चंस लिखे हैं ये काफी अपने आप में लाइन में है। मतलब ये है कि अगर आप क्वेश्चन को पढ़ते हैं तो आप यहां से भी आपने एक दो क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। एग्जाम्स में एज इट इज क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं आएंगे। जो मैं आपको क्वेश्चंस बता रहा हूं ये आपको एज इट इज नहीं मिलेंगे, लेकिन अगर आप इस कंप्लीट क्वेश्चन को पढ़ेंगे तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन एग्जाम्स में Current Affairs का नहीं बचेगा जिसको आप छोड़ के आए। Sania Mirza paired with Barbora Strycova from the Czech Republic defeated Martina Hingis को अभी इन्होंने हराया है, ठीक है, और उनकी पार्टनर जिसका नाम है कोको वेंडवेगे। तो आपको ये बताना है कि अब सानिया मिर्जा की पोजीशन जो है वो डबल्स में क्या हो गई है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। तो दोस्तों सानिया मिर्जा की पोजीशन अब फर्स्ट पोजीशन हो गई है, अब ये नंबर वन पोजीशन पर है वुमेन डबल्स में। ओके, यही जस्ट क्वेश्चन आपसे आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, senior BJP leader Jagdish Mukhi, ये बीजेपी के लीडर हैं Jagdish Mukhi, on Monday assumed office as on twelfth lieutenant governor of the union territory. इनको लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया है कौन सी यूनियन टेरिटरी का, ठीक है। तो ये बारह नंबर के अभी एलटी लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाए गए हैं। तो देखिए क्वेश्चन ये क्या बनता है, यहां से मैं ऑप्शंस को एलिमिनेट करके बताऊंगा कैसे करना है। लेफ्ट लेफ्टिनेंट गवर्नर कहां पर होते हैं, जो हमारे यूनियन टेरिटरीज होते हैं, यूटी, यूटी मतलब केंद्र शासित प्रदेशों में होते हैं, ठीक है। तो केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं दोस्तों, केंद्र शासित प्रदेश बेसिकली सात है हमारे पास में, ठीक है। तो ये अंडमान एंड निकोबार के अभी जगदीश मुखी को, देखिए यूटी यूनियन टेरिटरी में गवर्नर नहीं होते हैं, वहां पर एलटी होते हैं, ठीक है, जिसको हम एलजी बोलते हैं, एलजी होते हैं। अब दिल्ली में नजीब जंग है, ये दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है। उसी तरीके से अंडमान एंड निकोबार में कौन है, एलजी है, ठीक है, इनका नाम है जगदीश मुखी जी। और जो स्टेट होते हैं उसमें जो फुल्ली स्टेटहुड होते हैं, जिनको एक राज्य का दर्जा दिया जाता है, इन पर डायरेक्टली रूल कौन करता है, देखिए किसी भी यूनियन टेरिटरी पर रूल करने के लिए केंद्र होती है, तो केंद्र अपना एक एजेंट अपॉइंट करती है जिसको हम एलजी कहते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर, ठीक है। और ये एलजी उस स्टेट को रन करता है, सीएम एक नाम मात्र का होता है। इसका आप लाइव एग्जाम्पल दिल्ली में देख सकते हैं। दिल्ली में केजरीवाल के अंडर में किसी भी तरीके की पावर्स नहीं है, जैसे कि पुलिस को कंट्रोल करना, जमीन को आवंटन करना, ठीक है, और लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना, ये सारे के सारे काम किसके अंतर्गत में? केंद्र के अंतर में है। लेकिन केंद्र इनको मैनेज नहीं कर रहा है। केंद्र ने किसको अपॉइंट करा है? एलजी को अपॉइंट करा है। ये सारी चीजें जब मैं आपको इंडियन पॉलिटी पढ़ाऊंगा तब हम वहां पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें कहा गया है which finance company has partnered with India Post to facilitate purchase of vehicles in Karnataka. अभी कौन सी फाइनेंस कंपनी ने इंडिया पोस्ट के साथ में एक एग्रीमेंट और पार्टनरशिप ऐड की है जो भी व्हीकल्स की परचेस होगी कर्नाटका के अंदर उसमें? तो ये किसके साथ हुए है? NIACL, Bajaj finance, Oriental insurance और LIC। तो ये दोस्तों हुआ है बजाज फाइनेंस के साथ में। जस्ट आपको यहाँ से वन लाइनर न्यूज यही याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, यहाँ पर कहा गया है which state government has issued draft notification on rearranging district borders to create 17 new district. ऐसा कौन सा राज्य है जिसने 17 नए जिले बनाने के लिए अभी घोषणा की है? तो ये तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और मध्य प्रदेश। तो अभी नया राज्य कौन सा बना था? तेलंगाना। तेलंगाना अभी 17 नए राज्य बनाने वाला है और ये सारे नए राज्य कब बनेंगे? अक्टूबर में ये स्टार्ट हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, the government is set to ban cash transaction. Government जो है अब कैश ट्रांजैक्शन को बैन करने जा रही है ओवर रुपीस कितने लाख से ऊपर पे। ऐसा क्यों कर रही है? It seeks to clamp down on the black money in the economy following recommendations from the Supreme Court appointed special investigation team. SIT जो सुप्रीम कोर्ट ने बनाई थी उसने क्या अपनी रिकमेंडेशन रिपोर्ट दी है, उसके अकॉर्डिंग गवर्नमेंट क्या करने जा रही है, 3 लाख से ऊपर जो कैश ट्रांजैक्शंस होंगे उनको बैन कर देगी। तो आपको अगर कोई भी चीज़ अब 3 लाख रुपए से ऊपर की लेनी है तो उसके लिए आपको अपनी चेकबुक से या फिर ऑनलाइन पेमेंट से कुछ इस तरीके से करना होगा, ठीक है। कैश ट्रांजैक्शन वहां पर नहीं हो सकते। तो ऑप्शन नंबर सेकंड क्या है, 3 लाख, 3 लाख की लिमिट कर दी गई है, ठीक है। कैश ट्रांजैक्शन आप 3 लाख तक कर सकते हैं, लेकिन 3 लाख से ऊपर जैसे ही होगा तो वहां पर आपको अपना चेक ये दिखाना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, ऐसा क्यों किया गया है? क्योंकि ब्लैक मनी को मार्केट से निकाला जाए और इस पर रोक लगाई जाए, इसलिए। Late Iranian director Abbas Kiarostami has been selected posthumously for the Asian Filmmaker of the Year Award at the Busan International Film Festival Awards. ठीक है, ये कहां पर रिसेंटली हुए? देखिए सबसे पहला मैं आपको यही क्वेश्चन बनाऊंगा, पॉस्ट्यूमसली का मतलब क्या होता है। पॉस्ट्यूमसली के दो मतलब होते हैं। पॉस्ट्यूमस का मतलब होता है a person which born after the death of his father, ऐसे बच्चे जिनका जन्म उनके पिता की मृत्यु के बाद होता है, ठीक है। अब जैसे गर्भ में बच्चा है और उसके पापा की डेथ हो जाती है और उसके 3 महीने बाद उसका जन्म हो जाता है तो हम उसको पॉस्ट्यूमसली भी कहते हैं। लेकिन पॉस्ट्यूमसली का एक सेंस में हम और मीनिंग भी लगाते हैं, ऐसे लोग जो लोग अभी रिसेंटली डेथ हो गए हैं और उनके बाद उनको अवार्ड दिया जा रहा है तो उनको हम पॉस्ट्यूमसली भी कहेंगे, ठीक है। तो अभी लेट का मतलब होता है जो लोग अब नहीं रहे। ईरानियन डायरेक्टर हैं जिनका नाम है अब्बास कियारोस्तामी, ठीक है। अभी इनको पॉस्ट्यूमसली अवार्ड के लिए नॉमिनेटेड किया गया है। किसमें? ये बुसान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, ये बेसिकली कहाँ पर हुए? तो देखिए यहाँ से दो तीन क्वेश्चन ऑलरेडी बन जाते हैं, किसमें अपॉइंट किया है, कहाँ से हैं और इन ईरानियन डायरेक्टर हैं, इनका नाम क्या है, ये सारी चीज़ें आपको क्वेश्चन में मिल गई। लेकिन मेन चीज क्या है, बुसान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल कहाँ हुए? तो ये दोस्तों हुए साउथ कोरिया में। ओके, साउथ कोरिया में ये बेसिकली अभी कंडक्ट हुए। साथ में दोस्तों ये अभी चार जुलाई को गुजरे थे, ठीक है, इसलिए हमने इनको पॉस्ट्यूमसली का नाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें कहा गया है the Kabaddi world cup will be held in, किस जगह पर कबड्डी वर्ल्ड कप का आयोजन होने जा रहा है, जो कि सात अक्टूबर से लेकर बाईस अक्टूबर तक होंगे। तो ये होने जा रहे हैं अहमदाबाद गुजरात में। ओके, और यहां से मेन क्वेश्चन आपका बन सकता है कि यहां पर कितनी टीमें पार्टिसिपेट करेंगी। यहां पर बारह टीम पार्टिसिपेट करेंगी। आपको मैं टीम के नाम भी बताना चाहूंगा। पहली टीम है यूएसए, सेकंड दोस्तों कनाडा पार्टिसिपेशन करेगी और यूके भी पार्टिसिपेशन करेगी, जापान, ऑस्ट्रेलिया, ईरान और पोलैंड और केन्या, साथ में ही पाकिस्तान भी करने वाली है पार्टिसिपेशन, और बांग्लादेश, और इसके अलावा कोरिया और दोस्तों इंडिया इटसेल्फ। ठीक है, ये टोटल बारह टीमें इसमें पार्टिसिपेशन करेंगी। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी बन सकता है यहाँ पर कि अहमदाबाद के किस स्टेडियम में इन खेलों का आयोजन होगा। तो जो आयोजन का स्थल है वो भी इंपॉर्टेंट अपने आप में है। आयोजन होगा एरेना स्टेडियम, ये हैदराबाद का है, सॉरी अहमदाबाद का एरेना स्टेडियम है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, China has launched its first Tibetan language search engine, इसका नाम आपको बताना है। चाइना ने अभी एक टाइबेटियन लैंग्वेज में अपना एक सर्च इंजन चालू करा है जिसका नाम क्या है, वैदू योंगजिन टिमयोंग या योजस्सु। तो ये है दोस्तों चाइना का योंगजिन। ठीक है, इसमें बेसिकली क्या होगा, जिसमें सारी की सारी जो तिब्बत भाषाओं में वेबसाइट होगी, टाइबेटियन लैंग्वेज की वेबसाइट होंगी, वो इसमें लिस्टेड होंगी और वहां पर बेसिकली आठ सेक्शन होंगे उस सर्च इंजन के। जैसे सेक्शंस इस तरीके के होंगे कि उसमें आप न्यूज़ भी देख सकते हैं और वेबसाइट का सेक्शन होगा, साथ में इमेजेस, वीडियोस और म्यूजिक, इंसाइक्लोपीडिया, लिटरेचर और फेमस, ये सारे आठ सेक्शंस टोटल होंगे। कितने सेक्शन होंगे उस सर्च इंजन में? आठ सेक्शन होंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें कहा गया है गेल ने एक एमओयू साइन किया है किसके साथ में, Bloom energy for fuel cell power generation, मतलब B E F F C P G, Bloom energy for fuel cell power generation, इस कंपनी के साथ में। अब आपको ये बताना है कि जो ये कंपनी है ये कहाँ की है।
ठीक है, अभी मैं आपको ये भी बताऊंगा, इसमें काफ़ी डिटेल दूंगा। तो ये जो कंपनी है ये बेसिकली दोस्तों कैलिफोर्निया बेस्ड कंपनी है, यूएस की। कहाँ की कंपनी है? यूएस की कंपनी है, कैलिफोर्निया बेस्ड। अब बेसिकली गेल है क्या? GAIL gas authority of India limited है। गेल की फुल फॉर्म मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, gas authority of India limited. मैं आपको यहाँ पर बर्ड भी बोल रहा हूँ, आप इन बर्ड को नोट डाउन करते चलें साथ में, क्योंकि हैंड राइटिंग में मैं काफ़ी स्पीड से इसमें कुछ वर्ड्स लिख रहा हूँ। इसको हम लोग हिंदी में कहते हैं जैसे भारतीय गैस प्राधिकरण लिमिटेड, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तो दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। ओके दोस्तों, और ये बेसिकली एनर्जी एंड पेट्रोकेमिकल्स में डील करता है गेल। और इसने एमओयू साइन किया है किसके साथ में? Bloom energy for fuel cell power generation के साथ में। और इसका ये कहाँ की कंपनी है? ये यूएसए बेस्ड कैलिफोर्निया की कंपनी है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन और भी मैं आपको बता सकता हूँ, किसके बीच में करार हुआ है? गेल के जो चेयरमैन है उनका नाम यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप नोट डाउन कर लें। चेयरमैन और एमडी कौन है गेल के? ये है बीसी त्रिपाठी। कौन है? बीसी त्रिपाठी जी। और ब्लूम एनर्जी फॉर फ्यूल, तो इसके ब्लूम के कौन है? ये इसके चेयरमैन है K R Sridhar, K R Sridhar, D H A R, S R I D H A R. ठीक है, यही आपको बस एक याद रखना है। और बेसिकली इसमें क्या हुआ है कि एक नई टेक्नोलॉजी के द्वारा फ्यूल को इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस के द्वारा इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट किया जाएगा, इसलिए ये बेसिक जो है एमओयू साइंड हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें कहा गया है पंजाब के चीफ मिनिस्टर जिनका नाम है प्रकाश सिंह बादल। तो पहला क्वेश्चन क्या बनता है, पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है? ये है प्रकाश सिंह बादल। इन्होंने एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है किसके? फार्मर्स, किसानों के लिए। इस एप्लीकेशन का आपको नाम बताना है, तो इसका नाम क्या है? किसान कल्याण, किसान सुविधा, किसान सुगम, किसान आशा। तो ये दोस्तों नाम है किसान सुविधा, इन्होंने एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है। ओके, और ये एप्लीकेशन क्या करने वाला है, ये आपको ऐसी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराएगा जैसे कि वेदर की कंडीशंस, कैसा मौसम है, और साथ में ही क्रॉप के प्राइजेस की जो फसल है उसके रेट कितने हैं, क्रॉप के प्राइजेस, और साथ में ही एक्सपर्ट की एडवाइस भी आपको प्रोवाइड कराएगा। ठीक है, एक्सपर्ट की एडवाइस। तो यही क्वेश्चंस बन सकता है यहां से। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात करते हैं। President Pranab Mukherjee launches Akashvani Maitri channel which is based on. देखिए मैत्री चैनल की बात आई है, ठीक है, अक्षावनी मैत्री चैनल, तो ये कौन सा मैत्री चैनल इन्होंने अभी रिसेंटली लॉन्च किया है और ये कहाँ का है? तो ये किस लैंग्वेज का है? मराठी, हिंदी, बंगाली, कन्नड़। तो देखिए ये है बंगाली में पहली चीज, और इसका बेसिक यूज क्या है, इसका मेन टारगेट किया गया है इंडिया और बांग्लादेश के लिए, इंडिया और बांग्लादेश। ऐसा है क्या इसमें बेसिकली जो बंगाली बोलने वाले लोग हैं, Bengali speaking audience in India है, इनके बीच में और बांग्लादेश के बीच में एक कम्युनिकेशन के लिए आकाशवाणी मैत्री चैनल चालू किया गया है, पहली चीज। दूसरी चीज, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव है प्रिजर्व द बंगाली कल्चर। जो भी बंगाली कल्चर है उसको प्रिजर्व करना, बंगाली कल्चर को प्रिजर्व करना, उसको बनाए रखना, बचा के रखना, यही बे-, बेसिक मोटिव है। इसलिए आकाशवाणी मैत्री चैनल ये लॉन्च किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें कहा गया है which state government has proposed setting up of the official, setting up the special security zone S S Z where movement of arms, explosives and inflow of unaccounted funds will be prohibited. ठीक है, अभी कौन सी गवर्नमेंट ने, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने एस एस जेड मतलब कि स्पेशल सिक्योरिटी जोन्स के लिए एक प्रपोजल सबमिट, अ, प्रपोज किया है, जिसके अंतर्गत आर्म्स और एक्सप्लोसिव की एंट्री कंप्लीटली बैन हो जाएगी। तो ये किया है दोस्तों किसके द्वारा? महाराष्ट्र के द्वारा। ठीक है, यहाँ पर एक आपका ऑप्शन नंबर फाइव होगा, नन ऑफ these. ठीक है, ये मैंने दिया नहीं है यहाँ पर, दिल्ली, मध्य प्रदेश, गुजरात, आसाम और नन ऑफ these. तो आप पांचवा ऑप्शन लगाएंगे नन ऑफ these का, जिसमें आपको महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने ऐसा किया है। किसने? महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने। ओके, और ये क्यों किया है? इंटरनल सिक्योरिटी को और ज्यादा मजबूत बनाने के लिए किया है, इंटरनल सिक्योरिटी के लिए। ओके, एक नया बिल आया है वहां पर जिसका नाम दोस्तों क्या है? M P I S A। M P I S A इस बिल के अंतर्गत क्या है? M P I S A, इसका मतलब है Maharashtra, M for Maharashtra, P for protection, Maharashtra protection of internal security act, internal security act. आप इसको नोट डाउन कर लें, Maharashtra protection internal security act, इसके अंतर्गत ही ये नया कानून लाया गया है। ठीक है, दूसरी चीज फ्रेंड्स, ये पहला स्टेट है, पहला प्रदेश है जो इंटरनल सिक्योरिटी पर कुछ इस तरीके के प्रोविजंस बना रहा है। ओके, तो क्या नाम है स्टेट का? महाराष्ट्र। इसके सीएम है देवेंद्र फडणवीस। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें कहा गया है the new world wealth India, the new world wealth India is ranked which position among the wealthiest countries in the world in the terms of private wealth held by the individuals. Bharat की रैंक आपको बतानी है कि जो वेल्थिएस्ट कंट्रीज हैं इंडिविजुअल के मामले में आपको चेक करना है, तो उसमें भारत की कितनी रैंक है। तो फ्रेंड्स भारत की रैंक है सेवेंथ पोजीशन की, सातवें पोजीशन है। बेसिकली इसके बारे में मैं आपको कुछ चीजें बताता हूं। 2015 के आंकड़ों के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो डॉलर 3492 बिलियन इतनी इनकम टोटल हमने आकी है। किस किस रिस्पेक्ट में? जैसे कि प्रॉपर्टी, कैश, और इक्विटीज, किसी भी इंडिविजुअल्स के पास में जो भी है इक्विटीज, कैश, प्रॉपर्टी और बिजनेस इंटरेस्ट जो भी है उसके, तो इनके हिसाब से भारत की कितनी है, तीन हज़ार चार सौ बानवे बिलियन डॉलर, ये तो वेल्थ है। तो इस हिसाब से भारत की रैंक सेवेंथ है। और जो टॉप किसने किया है, टॉप किया दोस्तों एज यूजुअल यूएसए। यूएसए आपको पता है वेल्थियस्ट का वहाँ पर काफ़ी कंपनीज हैं और पैसा भी अच्छा खासा, पर पर कैपिटल इनकम भी वहाँ पर बहुत ज़्यादा है। तो यूएसए ने टॉप किया है, सेकेंड पोजीशन है, पहली यूएसए की है, सेकेंड है चाइना की। और मैं आपको टॉप थर्ड बताना चाहूँगा, थर्ड पोजीशन है किसकी, जापान की, और भारत की पोजीशन है सेवेंथ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें कहा गया है India sign an agreement with which country that aims to foster conditions that will help create and improve workplace based vocational training in India's industrial clusters. देखिए आपको बताना है भारत ने किस कंट्री के साथ में एक एग्रीमेंट साइन किया है। फोस्टर, फोस्टर का बेसिकली मतलब क्या होता है, अनुकूल बनाना, या एक वर्ड और भी इसका होता है लालन पालन करना। ठीक है, पालन पोषण, लालन पालन, फोस्टर का यही सेंस होता है। तो बेसिकली हमारा यहाँ मतलब है अनुकूल बनाने के लिए है। ठीक है, तो क्रिएट क्या करना है, एक work place based vocational training in India's industrial clusters. तो ये किसके साथ में हुआ है, ये दोस्तों हुआ है जर्मनी के साथ में, नंबर फोर्थ ऑप्शन। ठीक है, जर्मनी के साथ भारत ने एक एमओयू साइन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें कहा गया है कि India's Oscar entry for 2017 to be picked by, Bharat के लिए 2017 में ऑस्कर की एंट्री को इवेल्युएट करने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया और उसकी सदस्यता करने के लिए किसको बनाया गया है, किसके द्वारा, तो ये दोस्तों हुआ है केतन मेहता। केतन मेहता 22 सदस्यीय टीम का एक, सॉरी एक 17 सदस्यीय समिति है जिसका संचालन करेंगे। ठीक है, 17 मेंबर्स का जो एक ग्रुप है उसको ये बताएंगे और इन्हीं की रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग ही तैयार होगा कि कौन सी ऑस्कर एंट्री में भारत की जो भी एंट्री करनी है वो किस तरीके से करनी है। और आपने सुना है प्रहलाद निहलानी कौन है, प्रहलाद निहलानी है दोस्तों central board of film certification जो है उसके चेयरमैन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, यहाँ पर कहा गया है, और एक साथ मैं आपको एक चीज और इंटरेस्टिंग बताऊंगा। 2017 जो ऑस्कर एंट्री है, आपको एक चीज पता हो, इसको हम एकेडमी अवार्ड्स भी कहते हैं। तो ये एट्टी नाइन्थ एकेडमी अवार्ड्स, जो ऑस्कर अवार्ड्स कौन से होंगे, एट्टी नाइन्थ एकेडमी अवार्ड्स के नाम से भी हम इसको जानते हैं। और ये कहाँ पर होंगे, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये फ्रेंड्स यूएसए कैलिफोर्निया में होने वाले हैं। कब होंगे, ये फरवरी में होंगे, फरवरी 2017 में। तो इनके लिए भारत की एंट्री को मजबूती देने के लिए ये सब किया जा रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, इसमें कहा गया है कि विच एमिनेंट, एमिनेंट का मतलब क्या होता है? दिग्गज, जो बहुत ज्यादा जिनका वर्चस्व काफी मजबूत हो। Which eminent scientist was appointed as a vice chancellor of Mumbai based Homi Bhabha National Institute HBNI। देखिए मुंबई में होमी भाभा नेशनल इंस्टीट्यूट है HBNI, इसमें कौन से इंडियन साइंटिस्ट को अपॉइंट किया गया है ये आपको बताना है। वो काफी दिग्गज है अपने आप में। तो ये दोस्तों है पीडी गुप्ता जी को, ठीक है, पीडी गुप्ता जी को अपॉइंट किया गया है। ये वहां के वाइस चांसलर बीसी के रूप में इनका अपॉइंटमेंट हुआ है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, the US headquartered pharma major Pfizer Inclusive has entered into an agreement to acquire. देखिए United States of America based एक कंपनी है, फार्मा की कंपनी है जिसका नाम क्या है? फिजर, ठीक है। अब यहां से आपको यह भी पता रहता है कि फिजर कहां की कंपनी है, ये है कहां की? यूएस की, ठीक है। और अभी इसने एक्वायर किया है एक एग्रीमेंट के अंतर्गत एक कंपनी को एक्वायर किया है, किसको एक्वायर किया है ये आपको बताना है। तो इसने एक्वायर किया है दोस्तों मेडिवेशन इंक्लूसिव को, ठीक है, इस कंपनी को एक्वायर किया है। और बस आपको यही यहां पर बताना है कि किस कंपनी को इन्होंने एक्वायर किया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, Mathrubhumi former editor K K Sreedharan Nair passed away, he started his career as a. अभी मातृभूमि के फॉर्मर एडिटर जो हैं जिनका नाम है के के श्रीधरन, अभी इनकी मृत्यु हो गई और इन्होंने कैरियर जो अपना स्टार्ट किया था वो ये कौन थे, बेसिकली आपको बताना है कि के के श्रीधरन कौन थे, ठीक है, एक्टर, डायरेक्टर, पोइट और जर्नलिस्ट। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा मातृभूमि ये मलयालम का एक न्यूज़पेपर है। कहाँ का न्यूज़पेपर है? मलयालम का। मलयालम का ये एक न्यूज़पेपर है। और ये थे बेसिकली, जब न्यूज़पेपर है तो कौन होंगे? जर्नलिस्ट होंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, इसमें कहा गया luxury car maker Volvo Auto has announce the appointment of Nalin Jain. Volvo ने अभी नलिन जैन का अपॉइंटमेंट किया है as a chief financial officer, CFO के तौर पर। और ज्योति मल्होत्रा को क्या बनाया है? डायरेक्टर बनाया है सेल्स का और मार्केटिंग का, ठीक है, जो भी भारत में ऑपरेशंस होते हैं उसके लिए। तो आपको बताना है वोल्वो जो है वो कहाँ की कंपनी है। ओके, तो देखिए क्वेश्चन में काफी चीजें मिल गई हमें। क्वेश्चन में क्या क्या मिल गया कि वोल्वो के अभी सीएफओ कौन है, ये है ज्योति, ये नलिन, नलिन जैन, ठीक है। तो यहां से मैंने कुछ डिटेल निकाल ली। साथ में ही अब मुझे क्वेश्चन बताना है कि वोल्वो कहाँ की कंपनी है। तो Volvo basically German, Swedish, Chinese, American, ये दोस्तों स्वीडन की कंपनी है, स्वीडिश कंपनी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि विच टू टेलीकॉम जाइंट, ऐसी कौन सी दो टेलीकॉम की बहुत बड़ी कंपनियां हैं जिन्होंने स्टार्टेड किया है rolling out Aadhaar based e KYC solution following the notification by the department of telecom government of India. जो भी भारत में टेलीकॉम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, डिपार्टमेंट है, उसके एक नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग ऐसी कौन सी दो टेलीकॉम कंपनियों ने अभी ई केवाईसी सॉल्यूशन के ऊपर काम किया है। ओके, आधार बेस्ड। तो ये किसने किया है?
भारती एयरटेल एंड वोडाफोन में। ओके, साथ में ही दोस्तों एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, department of telecom government of India, ये मंत्रालय किसके अंडर में आता है? ये दोस्तों मिनिस्ट्री हैंडल करते हैं रविशंकर प्रसाद जी, रविशंकर प्रसाद। फाइन, तो ये रहे हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, लाइक के साथ में शेयर करें और कमेंट करके अपने सुझाव जरूर दें ताकि आने वाले टाइम पे हम अपनी इस सीरीज को कंटिन्यू कर सकें। और हम कोशिश यही करेंगे कि IBPS PO तक आपको बेस्ट एमसीक्यूज दिए जाएं ताकि आपसे कोई भी क्वेश्चंस ना चूके। और जो भी लोग गवर्नमेंट एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जैसे स्टेट लेवल की एग्जाम्स की, तो यहाँ से एमसीक्यूज डेफिनेटली उनकी मदद करेंगे। ओके, तो आप इनको पढ़ते रहें। और साथ में ही हमारा फेसबुक का एक पेज है और फेसबुक का एक स्टडी ग्रुप है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं तो दोस्तों मैं आपसे यही कहूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, आप तक सारी वीडियोस की अपडेट रेगुलर आते ही रहेंगे। ओके, और वीडियो के महत्वपूर्ण लिंक को मैंने नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखा है, वहां पर क्लिक करके आप हमारे सारे लिंक को ज्वाइन कर सकते हैं। So friend, thank for watching this video, have a nice day.